अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, आप लोग कैसे हैं? I hope आप ठीक होंगे। अल्लाह के फज़ल करम से मैं भी ठीक हूँ। हर वीडियो के शुरू में आपसे एक यही रिक्वेस्ट होती है, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें, शेयर भी करना मत भूलिएगा। सो गाइस, सो आज हमारे बहुत ही दूर से हमारे कुछ गेस्ट्स आ, गेस्ट्स आ रहे हैं, बताएंगे कौन आ रहा है। सो गाइस, सो मेरे मामू आ रहे हैं कराची से। उनकी आज उनकी वाइफ की, उनकी मम्मा पापा की, उनके प्यारे प्यारे से गोलू मोलू से तो दो मतलब काकों की और मामू की आज स्पेशल कराची से यहाँ दावत है। सो और आज हम उनके लिए बहुत बहुत स्पेशल स्पेशल डिशेस डिशेस बनाएंगे। तो आपने मेरे मेरी वीडियो के साथ लास्ट तक जुड़े रहना है, क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं फोर टू फाइव शायद मैं आपको रेसिपीज़ दूंगी। सो अभी चलते हैं फ़ौरन से घर और वहाँ जाके हम लोग अपनी रेसिपीज़ बनाते हैं। और मम्मू जल्दी जल्दी आ जाए, बस यही मेरे लिए उनके बच्चों के साथ खेल है। सो ये है हमारे मज़े के टेस्टी टेस्टी यमी यमी से खाने। सो अभी मैं आपको इन सब खानों के रेसिपीज़ बताऊंगी। ये है हमारी मज़े की बिरयानी जो कि मुझे बहुत पसंद है। चलिए सबसे पहले हम लोग बनाते हैं चना चाट। हमने इसके लिए थोड़े से लिए चने और ये है कुछ आलू और ये है खीरा, बॉईल किया हुआ लोबिया, टमाटर, ये है सब ये सब शिमला मिर्च और सब्ज़ मिर्च, प्याज, धनिया पुदीने की थोड़ी सी चटनी, थोड़ा थोड़ा सा चाट मसाला और अब जाएगी इमली की मज़ेदार सी चटनी और थोड़ा सा दही। हाँ जी जी हमारी चना टा चना चाट बहुत ही मज़े की बनने वाली है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर मतलब आप ट्राई करना, कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना कि चना चाट आप लोगों ने जो घर में बनाई थी कैसी बनी थी। थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा नमक और इसको इसमें भी हमने दही भी ऐड कर दिया और इसको अभी अच्छी तरह मिक्स कर लें। सो गाइस मम्मा अभी इसको मिक्स कर रही हैं। देखें वाओ गाइस कितनी यमी सी, कितनी टेस्टी सी, कितनी कलरफुल सी हमारी चाट है। हमने इस पे हाफ लेमन निचोड़ दिया था और ये मतलब थोड़ा सा खट्टा खट्टा हो जाए और हमारी एक डिश हो चुकी है रेडी चना चाट की। और मम्मा ने इसको डिश आउट कर लिया है। इसकी अभी मम्मा ग्रीन मतलब धनिए पुदीने से इसकी अभी गार्निश करी है और मम्मा ने इसको रैप कर दिया है।
हाँ जी जी, अब हम लोग मसाले वाली फ़िश बनाते हैं। इसमें हाँ इसमें हम लोगों ने प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट, टमाटर ऐड कर दिया है। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। नमक, क्रश मिर्च, काले मिर्च इसमें ऐड कर दी है और इसमें भी मम्मा ने थोड़ा सा शायद दही डाला है और इसका भी कवर कर दिया मम्मा ने। जितनी देर में मसाला सॉफ्ट होता है उतनी देर में हम लोग फ़िश फ्राई कर लेते हैं। मम्मा ने मसाला और फ़िश एक जगह पे रखकर इसको बीस मिनट के लिए कवर करके। हाँ जी जी, हमारी दो डिशेस हो चुकी हैं रेडी। अभी हम लोग तीसरी डिश रेडी करते हैं। हाँ जी जी, हमारी मज़े की बिरयानी बनने लगी है। वाह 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 वाह। अभी हम लोगों ने कुछ कट किए हुए प्याज लिए हैं जो कि हम लोगों ने कढ़ाई में ऐड कर दिए हैं और वो भी ऑयल डालकर इसको हल्का सा गोल्डन करके इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देते हैं। अभी हम लोगों ने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है और अब इसको भी कुक कर लें। चले जी, हम लोगों ने इसमें चार पांच टमाटर कट करके डाल दिए हैं और अब इसमें बाकी स्पाइसेस ऐड कर देते हैं। वन टेबल स्पून नमक, वन टेबल स्पून लाल मिर्च, वन टेबल स्पून क्रश मिर्च, वन टेबल स्पून ये काली मिर्च, वन टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर। अब इसमें हम लोगों ने सात आठ आलू बुखारे ऐड कर दिए हैं और थोड़ी सी इमली भी डाल दी है और थोड़ी सी ये मतलब ग्रीन मिर्च। अभी हम लोग मज़ेदार सा कौरमा रेडी कर रहे हैं बिरयानी के लिए। और चार चम्मच मम्मा ने इसमें बिरयानी मसाले के ऐड किए हैं। इससे बड़ी अच्छी खुशबू आती है, इससे बिरयानी का जायका बहुत अच्छा बनता है। हाँ जी जी, एक किलो चिकन डाल लिया है, इसको अच्छी तरह कुक कर ले। मम्मा जब ये कौरमा बना रही थी, मम्मा कहती है वाइट वाइट क्यों लग रहा है। मम्मा को हल्दी डालने का याद ही भूल गया। <laughs> मम्मा ने हल्दी डाली नहीं, ले फिर मम्मा की सोच, मम्मा सोचने लगी वाइट वाइट सा क्यों लग रहा है। अभी मम्मा ने हल्दी ऐड की है एक वन टेबल स्पून वो भी। और देखिए हल्दी डालने से कितना अच्छा कलर आ गया है। अब तकरीबन इसमें एक प्याली बीट किया हुआ दही ऐड कर देते हैं। इससे बहुत ही खट्टी खट्टी बिरयानी बनेगी। जैसे कि हम लोगों ने इसमें इमली आलू बुखारा ऐड किया, बहुत ही खट्टी खट्टी सी बिरयानी बनेगी, बहुत ही टेस्टी टेस्टी सी।
दूसरे चूल्हे पे साथ ही मम्मा ने चावल भी बॉईल कर लिए हैं और कौरमे को हल्की आंच पे रख दिया है। कौरमा तैयार हो गया था, मम्मा ने थोड़ा सा कौरमा निकाल लिया, थोड़ा सा कौरमा अंदर रहने दिया इसमें। हम लोग अब बॉईल किए चावल, ऑरेंज फूड कलर, धनिया, ग्रीन ग्रीन मिर्च, लेमन और ये जो ये कौरमा था ये भी मम्मा ने इसके ऊपर एक और तह लगा दी है, फिर चावलों की तह लगा दी है, तह मैं सतह की तह नहीं दूसरी तह। और ये मम्मा ने दोबारा ऊपर मतलब ये जो नीचे चीज़ें रखी थी वो रख दी हैं ऊपर दोबारा। लग रहा है कि ऊपर दोबारा food lemon, orange food colour, धनिया, सब्ज़ मिर्च, मम्मा ने सब कुछ दोबारा ऊपर। अब प्याज भी मम्मा ने इसके ऊपर सर्कल कट करके ऐड कर दिया और टमाटर भी देखें कितना यम्मी सी लग रही है बिरयानी। वाह गाइस, उसकी लुक देखें कितनी ज़बरदस्त, कितनी प्यारी लग रही है। अब बिरयानी को, अब बिरयानी को 20 मिनट के लिए दम पे रखते हैं। वाह गाइस, कितनी यम्मी लग रही है। देखें मम्मा ने इसको मतलब हिला लिया और देखें कितनी टेस्टी लग रही है। उसका ऑरेंज फूड कलर जैसे ये ना चावलों पे फैला ना, और चावल देखो कितने लंबे लंबे और अलग अलग से हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं, वो भी वाइट जब वो। ये हमारे मज़े की हो चुकी है बिरयानी रेडी। और मम्मा अब इसको डिश आउट करके इसकी प्यारी सी गार्निश करते हैं। वाह गाइस, जब हम लोगों ने इसको खाई थी तब बहुत ही टेस्टी सी थी और ये कितनी यम्मी यम्मी सी लग रही है। हम्म, अभी इस पे मम्मा ने इस पे शायद ऑनियन और टमाटर और लेमन ऐड कर दिए हैं। अब हमारी fourth dish chicken popcorn ready होने लगे हैं। मम्मा ने इसको दड़ा मिर्च, लाल मिर्च, काले मिर्च और नमक लगा और एक लेमन लगा के इसको मैरिनेट कर लिया था। अब इसको कोटिंग करने के लिए मम्मा ने आधा कप मैदा लिया, इसमें चावल का आटा और क्रश मिर्च, नमक और काली मिर्च लगा रख ली है, मिक्स कर ली है। और इसमें जो सो गाइस, जो मम्मा ने चिकन मैरिनेट किया था, जो मैदा था, उसमें मम्मा ने ये चिकन के एक एक पीस करके मम्मा ने रख लिया है। और जो चिकन था उसी पे मम्मी मम्मी कह दिया, मम्मा भी मैदा मतलब मैदा मतलब उसके ऊपर कर रही हैं। और वैसे बहुत ही यमी से लग रहे हैं, टेस्टी क्रंची क्रंची से, मतलब जब बने थे ना बहुत क्रंची से बने थे।
सो गाइस तमाम में जो चिकन के पीसेस थे वो अभी हम लोगों ने एक पैन लिया है और उसमें फ्राई कर रही हैं। मम्मा एक एक पीस रखे ऑयल में और ये भी बहुत ही क्रंची से बने थे जब हम लोगों ने खाए थे। ऑयल ज़्यादा गर्म करना है, हमने ठंडे ऑयल में ही डालने। अगर ठंडे ऑयल में डाला जो मैदे की, मैदे कह दिए, मैदे की कोटिंग की है वो सारी उतर जाएगी और गर्म वाले में वो चिकन के ऊपर ही रहेगी। इसलिए ध्यान से ना ऑयल ना गर्म कर लेना, ठंडा ना करना। अभी मैंने आपको बात बताई है, इसलिए ध्यान से रहना। और आप लोग ना मतलब मतलब तरीके से डालना मतलब आपका ऑयल का छींटा आपके ऊपर ना गिर जाए आपके स्किन के। ध्यान से बात याद रखना। और देखिए कितना प्यारा प्यारा सा गोल्डन कलर आया, कितना क्यूट सा लग रहा है गोल्डन सा कलर। मम्मा ने तकरीबन तीन मिनट बाद इसकी दूसरी साइड कर दी है और देखिए कितना यमी सा लग रहा है, कितना टेस्टी है। जब हम लोगों ने Chicken Popcorn खाए थे तो इतने क्रंची, इतने इतने मतलब मज़े के थे ना। और <laughs> आप सोच रहे होंगे Chicken Popcorn क्या चीज़ होती है, चिकन में पॉपकॉर्न तो मम्मा ने बोनलेस चिकन के बनाए हैं। अब ये इसमें मम्मा अभी इसकी गार्निश करी है टमाटो से। और ये ना समझना कि मम्मा ने इस पॉपकॉर्न लिया उसमें चिकन ऐड कर दिया, नहीं नहीं, मम्मा ने दूसरी तरह बनाया है। सो गाइस देखें ये हमारी सारी डिशेस हैं और हमारी जिनकी दावत थी मेरे मैं मेरे मामू की, और वो लोग भी आ चुके हैं। मैं उनके मतलब बेटों बच्चों के साथ बहुत खेली, मुझे बहुत मज़ा आया। सच में आज का दिन तो मेरे लिए बहुत ही मज़े का था। उस दिन फ्राइडे भी था, मुझे अरबी से भी छुट्टी थी और मैं उनके साथ खूब खेली, खूब एंजॉय किया, मुझे तो बहुत ही मज़ा आया था। सो गाइस हमारे दस्तरखान पर सारी चीज़ें आ चुकी हैं, बिरयानी है, ये रायता है। सो गाइस ये chana chaat है, Chicken Popcorn है, उसके बाद बिरयानी है, फ़िश का सालन है, उसके बाद ये शाही टुकड़ा है। इसकी रेसिपी मैं आपको किसी और दिन दूंगी। ये रायता है। सो गाइस बताएं कि आपको मेरा आज का व्लॉग कैसा लगा। अल्लाह हाफिज़।